इसके खिलाफ हैं।
अरे छोड़ो शंकराचार्य की बात यार, कहाँ ला दिए शंकराचार्य के टेस्ट खराब कर दिया।
हाँ।
Ram Mandir को लेकर जब आंदोलन हुआ था तो उस वक्त आंदोलन में बजरंग दल के संस्थापक अध्यक्ष के तौर पर vinay katiyar ने योगदान दिया। इनकी पहचान फायर ब्रांड नेता के रूप में रही है। मंदिर आंदोलन के नाते ही उन्हें राष्ट्रीय स्तर पर पहचान भी मिली। आज की Ayodhya जब फैजाबाद थी तो वह संसद में रह चुके हैं। बीजेपी के संगठन और सरकार में कई दायित्व निभाए। पार्टी ने उन्हें सांसद बनाकर राज्यसभा भी भेजा। पिछले कुछ समय से वह स्वास्थ्य कारणों से अज्ञातवास पर चल रहे हैं। लेकिन रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह का जब उन्हें निमंत्रण मिला, उसके बाद जब उनसे निमंत्रण पत्र मिलने के बाद राहुल गांधी पर, सोनिया गांधी पर, कांग्रेस के नहीं आने पर सवाल पूछा गया, साथ में शंकराचार्य को लेकर सवाल पूछा गया, तो उन्होंने क्या कुछ कहा है वो सुनिए हमारे संवाददाता से खास बातचीत।
वीरता और शौर्य का ये आंदोलन है, लेकिन अब वो भक्ति के रूप में परिवर्तित हो गया है। भगवान राम के जन्मभूमि पर राम का मंदिर भव्य दिव्य बन करके तैयार है। थोड़ा बाकी है, वो भी हो जाएगा, तो उसी को देखना है।
आप लोगों को उम्मीद थी कि इस तरीके का आयोजन होगा और इस तरीके का इतनी जल्दी ये Ram Mandir बन जाएगा, इस तरीके से?
पूरी पूरी उम्मीद थी, बनाने की उम्मीद थी, बन गया और जल्दी बन गया। नहीं, हम लोग सोच रहे थे और समय लगेगा। कारीगरों को धन्यवाद, बढ़िया बनाई है।
जब ये आंदोलन चल रहा था तब जो बड़े चेहरे थे, जो सबसे चर्चित चेहरे थे, उसमें आपका भी नाम था। आप सबसे अगुआ लोगों में उस वक्त के रहे जिन्होंने इस Ram Mandir आंदोलन में अपनी भूमिका दी। आ, ये जब मंदिर बन करके तैयार होगा, आपको क्या लगता है कि ये जो मंदिर है, अगर जो कार सेवक हैं, आप जैसे लोग हैं, ये किसे समर्पित होगा?
ये सब राम भक्तों को समर्पित है, देश की जनता को समर्पित है, उसके लिए सब हमें दर्शन करें।
लेकिन इसके साथ विवाद भी जुड़ रहे हैं और विवाद ये है कि कई शंकराचार्य इसके खिलाफ हैं।
कोई विवाद नहीं है। अरे छोड़ो शंकराचार्य की बात यार, कहाँ ला दिए शंकराचार्य को टेस्ट खराब कर दिया।
हाँ। क्यों शंकराचार्य
वो हमेशा विरोध करते हैं, इसलिए उनकी बात नहीं सुनना चाहता हूं। अभी जाएंगे, मिलेंगे तो प्यार से बात करेंगे, बाकी बयान दे देंगे।
नहीं तो आखिर उनके, उन लोगों ने उनके पीछे की कोई वजह भी तो होनी चाहिए कि आखिर वो,
अब मुझे, अब मुझे नहीं मालूम, वजह वही बताएंगे, उन्हीं से पूछना।
तो क्या साधुओं में आपस में मतैक्य नहीं है, एक मत नहीं है साधु इसको लेकर के?
अब अभी ये, ये हमें नहीं मालूम है। वो साधु लोग जाने, साधुओं की माया है, वही जाने, उनकी माया को कोई जान नहीं सकता। तो संत हैं, उनकी माया को जान के क्या करना।
नहीं लगता नहीं कि इतने बड़े आयोजन में जो आपने शब्द कहा कि टेस्ट खराब हो गया, सचमुच अगर शंकराचार्य इस तरीके से बातें कहने लगे तो ये विघ्न जैसा नहीं है।
नहीं, अब शंकराचार्य जी को मन की बात है, अपना कह रहे हैं, तो उसका वाद विवाद क्यों करना।
लेकिन एक बात कहा जा रहा है बार बार कि अधूरे मंदिर में ये मूर्ति का प्रतिष्ठा, Prana Pratistha की जा रही है, कांग्रेस पार्टी ने यही कह के आने से मना कर दिया है।
कांग्रेस पार्टी से क्या उम्मीद है? वो सोनिया कौन पूजा करती है? जो कांग्रेस, कांग्रेस तो उन्हीं से प्रेरणा लेती है ना, तो वो तो जल्दी आने वाले नहीं। हाँ, उसमें कांग्रेसी बहुत भक्त है, वो आएँगे, बिना लेबिट के आएँगे, आएँगे दर्शन करेंगे, वो काम कर रहे हैं।
तो, तो ये जो Prana Pratistha का कार्यक्रम है, बेशक गर्भगृह बनकर के तैयार है, मंदिर पूरा नहीं हुआ है, चूँकि आप संतों के साथ भी इतने वक्त तक रहे हैं, तो इसका कोई अधूरे मंदिर की जो बात हो रही है कि अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा,
कोई अधूरा मंदिर नहीं है, लगभग बन करके तैयार है। शिखर में थोड़ी सी अभी काम बाकी है।
हम्म,
पत्थर है, पत्थर के, पत्थर का मंदिर बन रहा है वो, उसकी गढ़ाई करना पड़ती है, नक्काशी करना पड़ती है, तो समय तो लगेगा ही है।
विपक्ष का कोई नेता अभी तक किसी ने सहमति नहीं दी है कि वो आएँगे,
हमने विपक्ष के नेता को अभी बुलाया नहीं है। हम जानते हैं कि ये लोग नहीं आने वाले, और जो आने वाले हैं वो आएँगे।
क्यों? हम्म,
विपक्ष के लोग बड़ी संख्या में आ रहे हैं।
तो आखिर एक तरीके का ये बॉयकॉट जैसा है विपक्ष का।
नहीं नहीं, कोई बाइकाट नहीं विपक्ष का है, उसमें से सब आ रहे हैं, अधिकांश लोग आ रहे हैं, सब राम भक्त हैं, आएँगे, वो अपना अपना लेबल नहीं लगाएँगे, सब आएँगे, दर्शन करेंगे, सब सम्मिलित होंगे। इसमें फैजाबाद के ही लोग सम्मिलित हो रहे हैं।
कांग्रेस के बड़े नेता तो भले मना कर दें जिनको आमंत्रण गया है, लेकिन फैजाबाद के जो कांग्रेस के नेता हैं, निर्मल खत्री, इनका भी मैंने बयान देखा, वो भी वो आ रहे हैं। लेकिन बड़ी तादाद में जो इस वक्त जो विपक्ष का गठबंधन है,
इतनी जगह नहीं है ना वहां बैठाने की, इतनी जगह नहीं है बैठाने की, जो उनको एक साथ बुला लें।
हम्म,
वो उपद्रवी सेना है, उसको नहीं बुलाना है।
विपक्ष उपद्रवी सेना है।
हाँ, कांग्रेस है, क्या कहें हम उसको, उपद्रवी सेना है।
नए लोग जो हैं वो अच्छे लोग हैं, बढ़िया लोग हैं,
नए लोग में कौन?
बहुत लोग हैं सब, उनका क्या नाम गिनाना, सब आ रहे हैं। पूरी कांग्रेस की फौज आ रही है यहाँ।
कांग्रेस की फौज आ रही है?
हाँ, उसमें अब बड़े लोग नहीं आ रहे होंगे तो हमको नहीं मालूम है।
हाँ, हाँ।
किसी ने नहीं कहा कि हम नहीं आएंगे, तो इसलिए हम कैसे मान लें कि वो नहीं आएंगे? आगे पीछे आएंगे, सब आएंगे, सब मंदिर को देखेंगे, दर्शन करेंगे।
नहीं, आगे पीछे तो सब आएंगे। जैसे यहाँ तक कि अखिलेश जी ने भी कहा है कि हम भी आएंगे और अपने परिवार के साथ दर्शन करने आएंगे।
हाँ, तो बस हाँ, उन्होंने, हाँ, तो ये अच्छी बात है। उस दिन नहीं आ रहे हैं तो क्या नुकसान है?
हम्म। नहीं, इसलिए नहीं आ रहे हैं क्योंकि बीजेपी के लोगों ने तो, अ, या यूं कहें लोगों ने उनके साथ, अ, मारपीट शुरू कर दी। यहाँ कांग्रेस के लोग आए थे स्नान करने और जो, अ, कांग्रेस के कार्यकर्ता आए थे झंडे लेकर के, उनके झंडे छीन लिए, उनके साथ धक्का मुक्की की गई।
सब ये गलत बात है। किसी ने कोई झंडा अंडा नहीं छीना।
हम्म।
कहा झंडा छीनेंगे? वो और लिया में झंडा बना करके अभी लिया में सरयू में स्नान करें, झंडों को भी पवित्र करें, काम करें। हम क्या बना कर देंगे? इतनी चौड़ी सड़क बनी है, बनवा दी है मोदी जी ने, सब सड़क बढ़िया चौड़ी बना दी, फोर लाइन कर दी है, चले आओ।
हम्म।
तो हमें ना किसने मना किया? आप जा करके फोटो लो, उनका interview लो, सब काम करो ना।
नहीं, ये कहा यह जा रहा है कि चुनावी फायदे के लिए ये तमाम चीजें हो रही हैं। 2024 में चुनाव है और अब इसका फायदा,
चुनाव, चुनाव इस देश के अंदर होता रहता है, सब जगह रहता है, किसी न किसी राज्य में चलता ही रहता है, हमेशा चुनाव चलता रहता है।
ये लोकसभा का चुनाव है ना 24।
हाँ हाँ, लोकसभा का चुनाव भी है तो बढ़िया हो, होगा चुनाव।
हम्म।
चुनाव में हार जीत इसका होता है चुनाव, लेकिन देश की प्रतिष्ठा के साथ तो नहीं होता है ना, व्यक्तिगत प्रतिष्ठा के साथ होता है। पार्टी, पार्टियों का आधार पर चुनाव होता है तो होगा।
आपको लगता है कि, अ, ये जो चुनाव है, अ, 2024 का चुनाव है, ये जो इतना बड़ा आयोजन हो रहा है, मुझे लगता है सदियों में का सबसे बड़ा आयोजन है, इसका फायदा भी मिलेगा आपकी पार्टी को?
हम, हम फायदा के लिए काम ही नहीं कर रहे हैं कि फा-, फायदा मिलेगा, कोई काम नहीं कर रहे हैं उसके लिए।
राहुल गांधी ने कहा कि ये तो पॉलिटिकल इवेंट है, ये तो, अ, ये तो पूरी तरीके से राजनीति है।
क्या किया जाए? राहुल गांधी जो है पॉलिटिकल घर में पैदा हुआ है और ऐसे पॉलिटिकल घर में पैदा हुआ है जहां उसका कोई वर्चस्व नहीं रहा है, ऐसे घर में पैदा हुआ। आधा हिंदू है, आधा ईसाई है। धन्यवाद।
आपको बता दें कि 22 जनवरी को Ayodhya में रामलला के Prana Pratistha का कार्यक्रम है। कार्यक्रम में प्रधानमंत्री मोदी मुख्य यजमान हैं और Prana Pratistha में शामिल होने के लिए करीब 8000 लोगों को निमंत्रण पत्र भेजा गया है। ब्यूरो रिपोर्ट, News Tak।